हेलो दोस्तों, नमस्कार। विद्या संबल योजना के अंदर आपको ऑफलाइन फॉर्म भर के तैयार करना पड़ेगा और उसके बाद में आपको उसको स्कूल में जमा कराना पड़ेगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है जिससे आप ऑफलाइन आवेदन डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो ऑफलाइन फॉर्म है वो किस प्रकार से भरेंगे ताकि आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट ना हो। तो चलिए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोज़ आप तक समय पर पहुँचते रहें। तो दोस्तों, अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो विद्या संबल योजना है उसका ऑफलाइन फॉर्म आपकी स्क्रीन पर है और इसे किस प्रकार से भरना है चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पे आवेदक का नाम लिखना है और उसके बाद में यहाँ पे पिता का नाम और उसके बाद में जिस विद्यालय में आप फॉर्म भरना चाहते हैं उस विद्यालय का नाम, फिर जो इस पद के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं उसका नाम और उसके बाद में आपको आवेदन प्रस्तुत करने की तारीख, यानी कि जिस तारीख को आप आवेदन भर रहे हैं उसकी तारीख, और यहाँ पे आपको अपनी जो मार्कशीट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जन्मतिथि डाल देनी है। उसके बाद में आपको शैक्षणिक योग्यता भर देनी है, माध्यमिक की मार्कशीट, उसके बाद में उच्च माध्यमिक की, फिर स्नातक की और फिर अधिस्नातक की। और प्रशिक्षण योग्यता के अंदर आप जो भी कर रहे हैं बीएड या फिर एसटीसी वगैरह, तो उसका भी आपको यहाँ पे वर्ष डाल देना है, यहाँ पे प्रतिशत डाल देना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको उसकी फ़ोटोकॉपी एक फॉर्म के साथ ऐड कर देनी है। और उसके बाद में आपको यहाँ पे ये आवश्यकता अनुसार है, इसको आप भरना चाहे तो भर भी सकते हैं, अन्यथा नहीं भी भर सकते हैं। और आपको यहाँ पे अपने निवास का पता, स्थायी पता और वर्तमान पता अगर दोनों सेम है तो आपको दोनों सेम यहाँ पे भर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर भरना है, यहाँ पे आपको जाति भरनी है और उसका आपको इस जो फोटोकॉपी है वो साथ में संलग्न करनी है। अगर आप विकलांग हैं या फिर अन्य आपके अंदर कोई भी डिसेबिलिटी है तो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके उसका भी प्रमाण पत्र है वो साथ में लगा देना है। उसके बाद में आपको मूल निवास प्रमाण पत्र लगाना है, चरित्र प्रमाण पत्र लगा, उसके बाद में आपको ये शपथ पत्र भर लेना है और यहाँ पे अपना नाम भर देना है और यहाँ पे अपने पिता का नाम भर देना है। यहाँ पे जिस स्कूल में आप आवेदन कर रहे हैं उस स्कूल का नाम भर देना है। यहाँ पे दिनांक भर देनी, यानी कि आप जिस दिन फॉर्म को सबमिट करें वो दिनांक भर देनी है। यहाँ पे फिर से आपको स्कूल का नाम भर देना है, यहाँ पे फिर से दिनांक भर देनी है और ये शपथ पत्र है और कुछ इंस्ट्रक्शन है वो आपको पढ़ लेने हैं। उसके बाद में आपको नीचे एक और पेज मिलेगा, उसको आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे अपने वो साइन कर देने हैं, यहाँ पे अपने साइन कर देने हैं यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे अपने साइन कर देने और इसके ये साइन होने के बाद में आपका जो ऑफलाइन फॉर्म है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और आप इसे सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें।